complementary angles ऐसे angles हैं जिनका sum जो है वो होता है जी 90 degree अब इनको आप याद कैसे रखेंगे इनको याद करने का मैं आपको interesting तरीका बताता हूँ तो C को आपने 9 बना देना है यहां से आपने 90 याद रख लेना है अब यही angle में थोड़ आपको explain कर देता हूँ कि एक मेरे पास side है यह वाली यह origin आ गया O यह है जी A और दूसरी side है मेरे पास यह चीज़ अब यह वाला angle कितना है यह हम D की मदद से देख लेते हैं जी तो यह angle आ रहा है जी almost 45 degrees score में रे ले लेता हूँ यह वाली यह A था C था इसको मैं B कह देता हूँ 45 है तो यहां पे total 90 होगा तो यह भी 45 हो जाएगा तो यहां पे आप जो दो angle है angle A O C दूसरा यह वाला जो angle है angle B O C इन दोनों का जो sum है वो बन रहा है 90 degree तो इन दोनों angles को हम कहेंगे complementary angles हमें ce प्यों में गएगा है सेको्षा जो स्था है love को हमाई सबक्षा ok